क्वेश्चन आ गया, देखो। XY एक लाइन है और एक्स डैश वाई डैश एक लाइन है, पैरेलल है दोनों आपस में, बता रखा है। centre O है, ठीक है, और हमें ये प्रूफ करना है कि ये जो एंगल है AOB, ये वाला एंगल है 90 डिग्री, ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है। हमें क्या करना है, ये वाला एंगल 90 डिग्री प्रूव करना है। तो आसान क्वेश्चन है। अच्छा, पेपर में कई बार ये लाइन जो ओसी बनी है ना, इस तरीके से ओसी, कई बार पेपर में नहीं बनी होगी, इस बात का ध्यान रखना। ये कंस्ट्रक्शन है, ये डॉट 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 जो लाइन दिख रही है ना ओसी, तो ये कंस्ट्रक्शन है। अगर पेपर में बन के नहीं आए तो समझ लेना आपको ज्वाइन करना पड़ेगा ओसी को। तो मैं मान लेता हूं कि हमने ज्वाइन किया है ओसी को। पेपर में कभी-कभी ये लाइन बन के नहीं आएगी, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो हमने मान लिया, इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो अगर मैंने ज्वाइन कर दिया ओसी को, अब ये बहुत लल्लू क्वेश्चन बन गया। कैसे, क्या हम ये दो ट्राइंगल कॉन्ग्रेंट कर सकते हैं? अब ये मत पूछना कैसे, थप्पड़ खिंच जाएगा। कितने क्वेश्चन कर चुके हैं कैसे वाले। ये दोनों टेंजेंट, ये कॉमन और ये रेडियस, ठीक है। तो अब मैं डायरेक्ट लिख देता हूं कि काफी क्वेश्चंस हो गए इस टाइप के। तो मैं कह सकता हूं कि ओपीए और ओसीए हम कॉन्ग्रेंट कर लेंगे। ओपीए कॉन्ग्रेंट ट्राइंगल हो जाएगा किसके, ओसीए के, किसके, ओसीए के। और अगर ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रेंट हैं तो अगर मैं इस एंगल को 1 बोलूं और इस एंगल को 2, तो एंगल 1 बराबर क्या होगा, एंगल 2 हो जाएगा, समझ रहे हो। सिमिलरली OQB और OCB, क्या ये भी आपस में इक्वल हो जाएंगे, कॉन्ग्रेंट हो जाएंगे? Triangle similarly OQB congruent आप लोग कर लेंगे OCB को, यानी कि अगर ये एंगल 3 है और अगर ये एंगल 4 है तो क्या CPCT से 3 is equal to 4 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बताओ, हो जाएगा। तो ये दो चीजें आपको करनी है, ठीक है। मतलब आपको साइड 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 से या आरएचएस से, किसी से भी याद रखो, ये दोनों ट्रायंगल आरएचएस से या साइड साइड से कॉन्ग्रेंट होते हैं। अब देखो ये स्ट्रेट लाइन है, PQ is a straight line, PQ is a straight line. और अगर ये एक स्ट्रेट लाइन है, अगर ये एक स्ट्रेट लाइन है, इसका मतलब है 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4, ये कितना होगा, 180 डिग्री। आइए इन सबको ऐड करें अगर हम, तो हमें मिलेगा angle 1 plus angle 2 plus angle 3 plus angle 4 equal to 180 degree. किसके बराबर आएगा, 180 डिग्री के बराबर। अब देखो आंसर तो ए ओ बी लाना, यानी 2 और 3 का काम है, 2 और 3 का, तो 1 को चेंज कर दो, तो 1 को क्या 2 लिख सकते हो यहां से, ठीक है। 2 को 2 रहने दो, 3 को 3 रहने दो, और 4 को क्या लिख दो, 3 लिख दो, क्योंकि हमें 2 और 3 का काम है।
तो ये आ जाएगा ट्वाइस ऑफ एंगल टू, ये आ जाएगा twice of angle three equal to 180। अगर पूरी कंडीशन में टू से डिवाइड कर दें तो angle two plus angle three कितना आ जाएगा, 90 डिग्री आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। और टू और थ्री को अगर आप ऐड करोगे तो कौन सा एंगल आएगा, तो इनको ऐड करने से कौन सा एंगल मिलेगा, तो क्या वो एंगल ए ओ बी आ जाएगा, A O B equal to 90 degree.